एक आंकड़े के नुसार चीनी सेनिकों ने अपनी आजादी के बाद च्छागार स्थानी और सीमा गत्युद्धों में भाग लिया है सबासट का भारत चीन युद्ध भी उसी में से एक है भारत और चीन के बीच इस सस्थर संखर्ष को मैं हस्तिनाग युद्ध की समया देता हूँ सीमा रक्षक बलों के बीच का इरिवाद किस तरह एक युद्ध में परिणत हुआ या अपने आप में दर्श्टब के है वानूंग हेमालय की दक्षनी गोज में स्थित एक सुन्दर ग्राम है 1962 के नौंबर माह में यहां भारत और चीन के सेनिकों के बीच एक भयानक युद्ध हुआ था जिसमें चीन को वानूंग उप्राप करने में निर्नायक जीत हासिक हुई इस भाव युद्ध को निर्नायक बनाने का स्थे चीन के सेनिक कमान एक सो तीस के सेना कमांडर तूंग चांग लिंग हो जाता है जिहोंने इस विद्ध में भाव लेकर इसकी निशा और दसारे धारेत की आई आज हम 15 सकपूर भारत चीन के हरसी नाकसरी के हिद की कहानी शुने श्वयम इस महान युद्धा की जबाद उनेस से बासट के अक्टूबर माह की आठ्मी तारीकी शाम चीनी कमान एक सो तीस के कमांडर को अक्समात एक अत्यावश्यक संदेश श्रार पर प्राप्त हुआ हनाकितार सेनी संदेश के रूप में अग्रेशित किया गया था पर ये केंज सरकार द्वारा प्रेशित नहीं था परन संदेश अस्थाने विए शंक्तू सेनी छेत्र कमान और जनल स्टाफ के कारियले से बेजा गया था जिसमें सेनिक बनों को एकत्रित होने और किसी संभाव युद्ध के लिए तयार रहने का आदेश दिया गया था प्रसंदेश में शक्त्रू और युद्ध के कार्यवाई के स्थान का कोई जिक्र नहीं था दो दिनों के बाद 10 अक्टूबर तूंग चांग लिंग को जनल स्थाफ के कारयर से स्पष्ट आदिश मिला कि वो उनकी टुकड़ी 130 प्रभाद तिबद के लिए प्रस्थान करें और तिबद से निशेतर का कमान संभाले और दुआंग इलाके की तरफ अब रशर हो तूंग लिंग को याद है कि समय की किलत के बाव जोड उनकी टुकड़ी अपने कर्तब्य पारण के लिए फोड़ दया तयार थी उनके अनुसार 130 कमान चीन के तीन बहतरीन कमानों में से एक थी संभर्ष का पाठ उनोंने जापानियों के साथ 40 और 50 के दसा चीन की आजादी की राई लगते वे सीखी थी स्थोर्टी का पाठ उनोंने चीन को कोमिन तान मुक पराते वक सीखा था और उत्तर कोडिया को अमेरिका के कहर से बचाते वक हमने अपने सेनी तुकुरी को फूरत यासुशर जित कर विया था सफल्दा प्राप्त करना जैसे इस सेनी तुकुरी का भागी मैं जुगा था इस चांगलिंग के अपनी तुकुरी में 120 वाहन और दोप्मों वाहिताडियों को सामिल किया जाए तो कुल मिलाकर इस कमान में 500 से यादा गाड़िया नहीं थी पर युद्ध छेत्र और उसकी भागोल के स्थति युद्ध के सिध्धान, साधना और सैनिक शक्ति के बीच भी अनवत संगहर्ष करती रहती है इन सैनिकों को इस बार हिमाले की उचाईयों कर युद्ध करना था जो अपने आप में पहलीद रहका था चेपकिसद की शत्रों कोई और नहीं बलकि भारत की वो टुकड़ियां थी जो द्वीती विश्विद में सहयोगी दलों, प्रुवी दलों दोनों तरफ से भाग ले चुगी थी बटालियन 130 भी वास्तव में कम नहीं थी यह चीन की सरवस्रे स्वाजों में से एक थी इन्होंने इस भायानक युद के लिए अपने आपो सताहनता तयार कर लिया तुंचांगलेंग अपने टीम और अन्य संबद सेनी तुकड़ी के प्रमुखों का नितित्रों करते हुए सतू के सामरिक और उनकी संचार सक्ति का टोग लेने चल पड़े चामो ये जगह तिबद के दक्षिर में है 29 अक्ट बर उन्हें सब बासक संध्या तर तुंचांगलेंग की टीम चामो पहुंच चुके थी इस जगा एक भयानक युद्ध हिंदी और चीनी सेनिकों के बीच हुआ था जिसमें हिंदी फौज भाग खड़ी हुए बाद यहां चामो खॉस्पिटल का निर्वान किया गया जो तिबद वास्यों के लिए आल भी वरगाई है जिबद में नैतिक कुछ है बड़ी मायने रखती है खुपिया जानकारी के मताबिक हिंदी फौज ने एतिबती ग्रामिनों पर कहर बसाना शुरू कर दिया इसमें से कुछ की मौत खड़ना स्थाल पर ही हो गए वास्तर में भारत ये सेनिकों का ग्रामिनों पर अतिशय बर प्रयोग उनके नितीकत हार का प्रारबध लिग चुका था इसके परिणाम धुरुगामी हुए भारत के इस नेतिक पतन का प्रयोग तूंग चांग बेग ने भारत को एक करारी हार देने की निती लिकर भारती हार को निश्चे कर दिया इस भावी प्रलेंकार युद्ध में माउसुतों की जनवादी विचारधारा चमतकारी शाबित होई जिसकी विरेचना आगे की जाएगा भारत को अपनी सहार से सीख लेनी चाहिए कि एक उदंड समाज में दमनकारी नीतियों का निर्मान होता है और दमनकारी नीतिया उस समय तब भले ही प्रभावी क्यों नहों पर कभी न कभी उनका अंत जरूर होता है मैं ये आशा करूँगा कि भारत सरकार कश्मीरियों पर अध्याचारी न बने और उन्हें स्वाभिमान से रहने और अपने जीवन को सही धंग से यापन करने के यथार्थ प्रयास और अवसर पैला करें मैं ये समाज से विर्टी करता हूँ ये भारत सरकारी पत्खोर नीतियों का विरोष तो जरू करें पर अपनी अहिंसात्मत नीतियों को भी न छोड़ें हम मानो हैं और मानोवादी होने के नाते हमें हर एक के सुख और दुख के साथ जीना और मरना पड़े हैं मुल्ले को मारकर पंडित को बचाना पंडित को मारकर शूद्रों को बचाना इस तरह की परंपड़ागर नीतियों से बाहर उठकर एक सभिता और विशेश रूप से सब समाज की स्थापना करने वादे उनीतियों का निर्मान कर जिससे भारत फिर से गौरवान में जो संगीन पे धर कर माता सुगय अमर बलिदानी जो शहीद हुए है उनकी जरा रात करो पुरवानी जब देश में थी दीवाली वो खेल रहे थे होली जब हम बैठे थे घरों में वो जेल रहे थे गोली थे धन्य जवाल वो अपनी थी धन्य वो उनकी जवानी जो शहीद हुए है उनकी जरा रात करो पुरवारी कोई सिख कोई जाट मरा था कोई गुर था कोई मदरा से सरहत पर मरने वारा सरहत पर मरने वारा हर भीर था भारत वासी जो खून गिरा परवत पर वो खून था हिंदोस्तानी जो शहीद है उनकी जरा रात करो पुरवारी थी खोन से लथ पथ पाया फिर भी बंदूक उठाके दस दस को एक ने मारा फिर गिर गए होश गवागे जब अन्त समया आया दो कह गए के अब मर थे हैं खुश रहना देश के प्यारों अब हम तो सफर करते हैं अब हम तो सफर करते हैं क्या लोग थे वो दीवानी क्या लोग थे वो अभिमानी जो शहीद होए हैं उनकी सरा यात करो पुरवारी तुम भूल नराओ उनको इसलिए कही ये कहानी जो शहीद होए हैं उनकी जरा लात करो पुरवारी जय हिंड जय हिंड जय हिंड की सेला जय हिंड जय हिंड की सेला जय हिंडे जय हिंड जय हिंड जय हिंड जय हिंड की वुरुप झाल झाल